नमस्कार जैमातादी मैं हूँ आपके अपनी लाइफ डिजाइनर जीतू आजा रहे हैं धनुराशी की बात करते हैं सेजिटेरियस की बात करते हैं और सेप्टमबर के महीने की बात करते हैं कि धनुराशी वालों का सेजिटेरियस वालों का सेप्टमबर का महीना कैसा रहेग आम आपको उपाय देंगे, रेमेडिस देंगे, कुछ एक तरीका बताएंगे जिससे आप अपनी अलर्जी को और अच्छा कर सकते हैं, तो यहनी सलूशन तो हचीज का होता है, बट निकालना तो सलूशन आपको है, हमने तो आपको बताना है, आप ने करना है, लेकिन ध्यान कारी देंगे, लेकिन आपने आगे शेयर भी करने है, गुरू आपकी राशी से छटे भाव में चल रहे है, जुपिटर, बड़ा रोल होता है इनका, आपकी राशी से छटे भाव में गुरू का अच्छा नहीं वाना जाता, छटे भाव में गुरू का पलीस नहीं है, और में तो गुरू बहुत अच्छा रिजल्ट तो नहीं देते हैं, आपका रूतवा खटरें में पड़ सकता है, क्योंकि आपकी राशीश से छटा बाव है ये, तो आपके लिए खास करके ध्यान डखने की जरूरत है, और कोई भी फैसला, कोई भी डिसीजन, अगर आप लेने जा रहे हैं, तो बहुत सोच समझ करके लिजेगा, जल्दवाजी मत दिखाएगा, कई बार हम लोगों ओवर कॉन्फिडेंस में आकर के बहुत सरे डिसीजन ले जाते हैं, तो ऐसा नहीं करना है, ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं आना है, यहां आपकी समझतारी की जरूरत ह और खास करके आपको इस मेहने काम जादा करना पड़ेगा, काम करने में दिख्कत कहां होती है, किसी को होती है क्या काम करने में दिख्कत नहीं, लेकिन काम का जब रिजल्ट नहीं आता तो वो बहुत चारी दिख्कत हो जाती है, हर कोई सुचता है कि हम इतनी मेहनत करते है इतना तो मिलता ही नहीं है, इतनी महन करते हैं, इतना तो रुतवा भी नहीं बढ़ता हमारा, इतना हमें रिकगनेशन भी नहीं मिलता, तो वहाँ प्रावलम होती है जब हमें रिकगनाईज नहीं करता, कोई रिकगनेशन नहीं मिलता, कोई एप्रिसेशन नहीं मिलता, कोई पुछा करके अवे दिकते होती है, थोड़ा सा इस महिने में ये दिकत फेज करनी पड़ सकती है, मंगल की सातवी द्रिष्टी आपकी राशी के ओपर पढ़ने हैं, और आपकी राशी पर इनकी सातवी द्रिष्टी मंगल की पढ़ने से क्या होगा, आपको वैसे तो जब आपकी राशी का प्लैनेट सही जगा प्लेस नहीं होता और उपर से मेलिफिक प्लैनेट आपको देख ले तो वहाँ थोड़ा सा स्टॉंगनेस तो देख लेकर उल्चने भी बढ़ा देते हैं अन्नेसरली की उल्चने कुछ बढ़ सकती हैं कोई प्रावलम्स क्रियेट हो सकती हैं लेकिन हम आपको कहाना कि डरना नहीं है किसी भी राशी से डरना नहीं होता है हम अवेर हो जाते हैं अगर मुझे पता चल जाए कि यहां में सामने खाई है तो मैं कूदूंगी नहीं न उसमें जा करके साइट से निकलने का प्रयास करेंगे तो यही राशी का मकसद होता है यही आपके लिए एक अवेर्नेस आप तक पहुंचाने का हमारा मकसद होता है शनी की दरिष्टी बुद्ध आदित्यर राज योग के उपर पड़ रही है अब देखें राज योग तो है तो शनी उसको धेके और वही आप uz देखें और वही आपकु मालूम है कि वक्रियचाल में चल रहे तो ऐसे में अगर हम बिजनस की बात करें या काम की बात करें आपके सर्विस की बात करें तो» आपको उतना ज्यादा लाब नहीं मिलेंगा जितना आपको पहले मिल रहा था थोड़ा सा डिस्टरब कर सकते हैं, मेहनत जादा करवाएंगे, लेकिन रिजल्ट थोड़ा सा कम हो सकता है, कम हो सकता है, हम यह नहीं कहा रहे हैं कि बिल्कुल नहीं मिलेगा आपको, कुछ भी नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं है, कम हो सकता है, लेकिन हमें थोड़ी सी कमी भी तो करोव दाता है तो ये थोड़ा से आपको डिस्टरब कर सकता लेकिन जैसे आप अंति महाने की तरफ जा रहे होंगे मिडल कर लेंगे उसके बाद आपको कुछ खास लाब मिलने वाले हैं कुछ खास फाइदे उसके तो थोड़ा समय तो थोड़े दिन तो वेतीत कर लीजिए जैसे जैसे मिडल से आगे जाएंगे तो वहाँ देरे देरे आपकी चीजों में चेंजिस आना शुरू हो जाएगा यह जितनी चीजें पहले कम थी उतनी चीजें बढ़ना शुरू हो जाएगे और स्वास्त की अगर हम बात करेंगे तो मिडल के बाद में जाकर के स्वास्त बेहतर दिखाई दे रहा है थोड़ा सा पहले है तनाव है थोड़ा स्ट्रेस है थोड़ा सा उतल उतल हो सकती है ल को थोड़ा सा ध्यान डखने की जरूरत है और सबसे बड़ी बात है कि कई बार क्या होता है कि जैसे पहला इंपक्ट भले ही पहली चीजें खराबती बाद में अच्छी हो रही है बाद हम अच्छे को एंज्वाइन करते हम पहली चीजों को लेकर के स्टक हो जाते हैं रूक दिमाग में एक चीज़ बैठाती हमारे साथ हैसा बीता हमारे साथ हुआ किसी ने ऐसा कह दिया यानि पिछली बातों को लेकर के बैठे रहेंगे तो फिर अगला तो अच्छा होता ही नहीं है तो ध्यान तो क्योंकि अच्छाई की तरफ जाता ही नहीं है वो तो आपकी खुद की बैठर चीज़े होना शुरू हो जाएंगे अब इस महीने में आपको कौनसे अंक का और रंगों का प्रियोग करना चाहिए आपको आठ अंक का प्रियोग यानि आठ अंक आपके लिए शुबंक रहेगा कच्छी हल्दी का रस निकालना है अद्रक के जैसी होती है हल्दी उसको चिल करके चिल का उतार के उसकता ठूड़ा सा उसको कदुकस कर लीजिए या फिर आप मैश कर लीजिए उससे आपने थोड़ा सा रस निकालना है और इंडेξ फिंगर निकैन आपकी इंडेक्स फिंगर पुखराज भी पाहनते हैं बहुत सारे लोग इ पोज इतना पोर्षन जो पहला लाइन तक का पोर्षन है इसे रंग दीजिएगा कच्छी हल्दी से, कच्छी हल्दी के रस से, डेली गरिए आप और इन फैक्ट उसे देखे भी आप बहुत अच्छा भी अनर्जी फील करेंगे और रंग जो है आपको पीले रंग का इस्तेम पहल कीचियेगा, सुधिं कलर के येलो सुधिं कलर आप पहल सकते हैं, कुछ हैंकी रख सकते हैं、 कुछ धागा बान सकते हैं, इनफैक्ट के अचनल 시간이 हल्दी की त्रीक आप weekend अपने कप्डे में बान करके आपने साथ रख सकते हैं अक्षर जो है ग अक्षर कागज के उपर गः अक्षर लिखना है लेकिन पहले एक वह लिखना है मंत्र लिखना है कागस को फोल्ड किजेगा और इस कागस को अपने साथ पूरा महिना अपने पर्स वालेट में डाल करके रखेगा चीजें अच्छी होंगी, कंट्रोल होंगी, चीजों को आप बैलेंस कर पाएंगे कोई एक एनर्जी होती है जो हमेशा आपके साथ चलना चाहती है लेकिन यह हमारे ओपर डिपेंट करता है कि हम कौन से एनर्जी को लड़के जाएंगा घर से निकलेंगे रोज तो बुरी एनर्जी आपके साथ चलेगी पॉज़टीव सोच करके जाएंगे तो पॉज़टीव एनर्जी रहेगी तो पॉज़टीव सोचा करें आप इसलिए मैं हमीशा कहती हूँ मेरी वीडियो को तो शेर जरूर करें और अच्छा सोचें पॉज़टीव सोचें अच्छा सोचते हैं पॉज़टीव सोचते हैं तो हमारे साथ चीज़ें अच्छी होती हैं खुश रहे, स्फस्त रहे, पॉजटिव रहे, मेरी इस वीडियो को शेर भी करें, और मेरी जो अगली राशी होगी, वो है मका राशी यानि कैप्रिकॉन, 2024 तो चली ही रहा है, सेप्टमबर का मान्थली वाइस हम आपको राशी फल दे रहे हैं, तो अगली राशी, मका राश कैप्रिकॉन, आप करें थोड़ा सा इंतजार तपता के लिए, नमस्कार, खुश रहे,